आज एक बहुत बड़ा इनिशियेटिव लेके हम यहाँ पे आए हैं वो इनिशियेटिव उसको हर बार कहते रहेंगे जब तक हम बिल्कुल अच्छे से स्टार्ट नहीं हो जाते इनिशियेटिव एक्चुली साड़े तीन साल पहले था स्टेट और्गें टिशू ट्रांस्प्लांट और्गेनाईजेशन का काफी जादा तेजी में तरक्की हुई उस प्रोजेक्ट में और साड़े तीन साल में एक नया बेशक चैप्टर हमारे यूटी आफ जमुहन केश् सारी कहानी शुरू होती है यह वो चैप्टर है जिसके बारे में अवेरनेस नहीं थी सिरफ जमुह कश्मीर में ही नहीं पूरे उत्री भारत में ही नहीं थी शुरुवात पीजी आई चंदिगर्णे की जिदर हमारा रीजनल और्गेन ट्रांस्प्लांट सेंटर यह और्ग बढ़े हुएं मेरे स्वset स्पेश्लिस्ते और पीजिस्ट प्येटे हैं नेफरालोजिस्टे बैटे हैं हमारी सूप्र स्पिशल्टी डिसिप्लिन्स में बहुत बढवा हो रहा है। जैसे हमारी एक्स्पर्टीज बढ़ती गई हमारा कॉन्फिडन्स बढ़ता गया। और पर फेलियर हो गया यहां बहुत सारे वाइटल ऑर्गेंज हार्ट फेल हो जाता है पैंक्रियास बिल्कुल फेल हो जाता है को विड में हमने देखा कि यह लंग जी काम करना बंद हो गए तो ऐसे जो वाइटल ऑर्गेंज इनके भी न जिन्दगी पॉसिबल नहीं है और ट्र है कि live donations हो सकती हैं जैसे kidneys हैं हमारे पास दो kidneys होती हैं तो एक kidneys से भी जिंदगी normal और अच्छी चलती है अपने सगे संबंदियों को kidneys देना शुरू होगे हमारा यह super specialty hospital यहां department of urology ने एक बड़ा पहला कदम उठा लिया बहुत टाइम पे वो था इन्हों transplant शुरू कर दिया हम देख रहे हैं कि काफी वजाएं हैं जिनकी वजा से chronic kidney disease सुनते हैं आम लोग की dialysis कराने पड़ रहे हैं तो kidney transplant उसका एक solution होता है वो हमने शुरू कर दिया और आज तक हम 15 successful renal transplant कर चुके हैं वो बात थी life donations की अब बाकी के organs हैं कि अगर किसी को heart चाहिए या lungs चाहिए या pancreas चाहिए small bowel चाहिए liver चाहिए तो बाकी के organs जो हैं उनके लिए diseased organ donation की तरफ हमें रुख करना होगा बहुत सारे लोगों को liver failure हो जाता है pancreas failure हो जाता है small gut की जरूरत है या lungs या heart failure हो जाता है तो यह organs कहां से आएंगे दक्षनी भारत में देखा गया है कि बहुत जादा organ donations जिसमें diseased organ donation या cadaveric donation शुरू हो चुकी है हमारे उत्तरी भारत में इस पे जागरूपता की बहुत जादा जरूरत है इसमें यह समझने की बात है कि हम यहां आए दिन देखते हैं जैसे हमारी emergency में medical college की emergency में 6 से 20 deaths होती है तो कुछ लोग उनमें brain dead होते हैं यानि पूरी body उनकी ठीक काम कर रही है उनके सारे organs ठीक काम कर रहे हैं heart ठीक काम कर रहा है kidneys कर रही है liver कर रहा है lungs कर रहे सारी body ठीक है मगर वो जो unfortunate कोई brain dead है किसी वजह से तो हमारी जो experts की team है पहले ही उनका काफी इस पे है अपना knowledge और expertise लेकिन और भी experts को further training के लिए हमने aims यह बहुत जो reference institutions हमारे हैं अच्छे अच्छे उनमें ओर training के लिए भेजा क्योंकि हमारे लिए सीखने की बात है कि brain dead घोशित करना किसी को उसका मतलब है कि brain dead हो चुका है बाकी body काम कर रही है तो वह एक ऐसा subject रहता है जिससे कि सारे precious organs निकाल के बहुत सारे लोगों को जिन्दगी दी जा सकती है आज की जो हमारी बातचीत है इस बारे में है बहुत मुश्किल से लोग रक्तदान की तरफ बड़े जैसे कहते हैं कि जीते जीते रक्तदान तो अब उधर भी हमारे कदम 100% voluntary donation की तरफ जा रहे हैं कहा जाता है कि ऐसे routine में कि God loves cheerful donations और donors के बारे में कहा जाता है कि जो लोग donate करते रहते हैं कोई भी body mind overall system ठीक रहता है तो रक्तदान की तो यहां पर काफी बड़ावा हुआ बढ़ चड़कर हमारे लोग आगे आ रहे और रक्तदान देते हैं जीते जीते रक्तदान अगर हो सकता है तो जाते जाते जब earthly plane को छोड़ते हैं हम सारे mortals है तो जाते जाते आंग दान का भी हम ए एक option रखना चाहिए जैसे कई लोग देख नहीं सकते तो आंखें नेत्रदान किया जा सकता हर एक का नेत्रदान किये जा सकते हमारे यहां अपने डॉक्टर ने अपने माता पिता सगे संबंदियों के हमारी एक डॉक्टर अभी पीछे untimely demise हुआ उन्होंने लिखके रखा था उनकी नेत्रदान घर के गई तो दो लोगों को वो रोश्णी दे गई ऐसे ही organs यूज हो सकते हैं brain dead के brain dead वो लोग होते हैं जैसे road traffic accident हुआ brain injury हो गई brain death हो गई बाकी के organs उनके दिये जा सकते हैं इसके लिए हमने एक बहुत बड़ी exercise भी की एक तो यह सारे organ transplant हम अपने institution में शुरू करना चाहते हैं हम तेज तरक्की कर रहे हैं कि liver भी transplant कर सके यहां पे हम heart भी transplant कर सके यहां पे हम pancreas भी transplant कर सके हमारे doctors के पास बहुत जादा expertise है और वो करना भी चाहते हैं लेकिन आप donors होने चाहिए और उसके लिए यह आप से मिलने की एक बहुत बड़ी वजा है और हम आभारी हैं आपके की हमारा message आप जनता तक पहुंचाइए जैसे हमने pledge forms भरे बहुत सारे लोग almost 2000 लोग pledge कर गए कि जब अगर कोई किसी भी हाथ से बें उनके साथ ऐसा हो जाए तो वो आपने अंग देना चाहेंगे PGI में महल 49 घंटे old एक बच्चे के अंग उसके माता पिता ने बच्चे की किसी वजा से death हो गई वो जी नहीं सकता था ऐसी उसको congenital disease थी तो उसके अंग माता पिता ने देखे उस बच्चे को जीवित रखा बहुत सारे लोगों के माध्यम से तो उनको इस चीज से काफी खुशी हुई अभी दो चीजों पर फोकस करने की जरूरत है एक तो हम प्लेज कर दें जैसे हम सब ने भी प्लेज किया है कि जब भी हम mortals जाए तो हमारे organs अगर किसी के काम आ सके वो organs ले लेने चाहिए और दूसरा अगर कभी unfortunate किसी का अपना प्यारा सगा संबंदी brain dead होत में intensive care unit में emergency में तो हमारी teams हैं वो जो देखती हैं पूरे expert तरीके से कि वो brain dead घोशित हो जाए अगर तो वो उसके सगे संबंदी ऐसा फैसला ले सकते हैं कि उसके organs दे सके उसके लिए एक तो हम यहां भी organs transplant शुरू करेंगे दूसरा बड़ा कि हम हमारी सौटो हमारा state organ tissue transplant organization पीजी आई चंतिगड के अंडर काम कर रहे हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं पीजी आई में हर organ transplant कर रहे हैं उसको रीजनल नौर्थ इंडियन रीजनल organ transplant organization बोलते हैं और हम सारे national organ transplant organization के अंडर नॉट्टो के अंडर है अगर हमारे पास ऐसे कोई subjects हों जिनके organs दिये जा सके तो हम immediately noto को inform करेंगे और वहां की expert teams हमारे यहां पे organ retrieval के लिए आ जाएंगी और ये organs ऐसे centers में पहुँचा दिये जाएंगे जिन मरीजों को इनकी जरूरत है उसके लिए हमने एक बहुत बड़ी exercise जिसके लिए green corridor establish करना पड़ता है क्योंकि organs जो है उनकी viability limited hours के लिए हो सकती है अगर kidney है तो 16-18 घंटे तक viable रहती है मगर अगर हमने heart यहां से किसी center में भेजना है तो चार घंटे के अंदर ही पहुँच जाना चाहिए ऐसे ही lungs जो है वो 10-12 घंटे के अंदर पहुँच जाने चाहिए तो यह एक बहुत बड़ी scientific exercise है और यह हमने green corridor की exercise की अपने यहां ताकि कल को हम successful हो जाए हमारी awareness हर एक तक पहुँच जाए और कोई voluntarily organs donation की तरफ कल को लोग आए तो यह organs जो है बहुत सारी जिन्दगियां बचा सकें तो यह एक बहुत act of kindness और art of living हम इसको मानेंगे काफी तसल्ली देने वाली यह activity होगी और यह voluntary donations का जो इसलसिला हम शुरू करना चाहते हैं यह आज की हमने आपसे मुलाकात इसी को लेके की है हमने green corridor की जो exercise की वो बहुत बड़ी multi-disciplinary exercise हमारे hospital में तो इसको करने के लिए बहुत सारी meetings बहुत सारे departments का योगदान तो और coordination cooperation तो होनी चाहिए हमें district administration की local police की traffic police की airport authorities की सब की जब सहयोग मिलेगा तो हम इसमें सफलता प्राप्त कर सकेंगे तो आज का जो हमारा ये आपके साथ mail मिलाब है ये इसी को लेके है कि जैसे हमारे जम्मू में हमारा youth हमारी NGOs बहुत सारी संस्थाएं मिल जुलकर रत दान कराती हैं और आपसे मैं सांजा करना चाहूँगी कि पीछे जो जजर कोटली का एक्सिडेंट हुआ बहुत घातक जिसमें आठ तो वहीं पे मोते हो गई साइट पे एक प्राट डेट थे एक को डिकलेर किया लेकिन चार लोग शौक में आए शौक मतलब इतना ब्लीड कर चुके थे और हमारे पास खून की कभी कोई कमी नही करती और हम आगे पीछे भी जो कई नर्सिंग होम्स हैं वह भी हमारे से ब्लाड ब्लाड प्रडक्ट्स प्लाजमा सब कुछ लेते हैं कभी भी हम ना नहीं करते हैं यह हम दावे से कह सकते हैं तो हम 100% वालेंट्री डोनेशन की तरफ भी जा रहे हैं और अब हम पार्गें डोनेशन की तरफ भी अपने कदम तेजी से बढ़ाएगे